Hello friends, welcome to our YouTube channel. स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज के वीडियो में हम एक बेहद ही खास पौधे के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो में जो पौधा आपको दिखाई दे रहा है यह अजवाइन_का_पौधा है। अजवाइन को तो आप भली भांति ही जानते होंगे। अजवाइन एक भारतीय मसाला है जो लगभग भारत के हर घर में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसका प्रयोग सब्जी, सूप, काढ़ा, पूड़ी, नमकीन आदि चीज़ों को बनाने में किया जाता है, जिससे स्वाद तो बढ़ता ही है, साथ ही सेहत के लिए भी ये हेल्दी होता है। इसमें कई ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो सेहत के लिए बेहतर मायने रखते हैं। जब भी किसी को पेट दर्द होता है तो सबसे पहले उसको अजवाइन खाने को कहा जाता है। वाकई अजवाइन एक दर्द निवारक की तरह कार्य करता है। ठीक उसी तरह इसकी पत्तियाँ भी सेहत के लिए काफ़ी गुणकारी हैं। दोस्तों, अगर पोषक तत्वों की बात करें तो इसके पत्तों में विटामिन ए, सी की अधिक मात्रा पाई जाती है। इसके साथ ही यह एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर होता है। इसका सेवन कच्चा करने से लाभ होता है और आप इसको मतलब चाय या पूरी या पराठे में आदि के साथ पका कर भी खा सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं अजवाइन के पत्तों से होने वाले फ़ायदों के बारे में। यदि किसी व्यक्ति की मांसपेशियों में अक्सर दर्द रहता है या फिर कमजोरी महसूस होता है तो उसे अजवाइन के पत्तों का सेवन करना शुरू कर देना चाहिए। यह जोड़ों के किसी भी दर्द के लिए अच्छा होता है। इसके लिए आपको क्या करना है कि एक कटोरा पानी लीजिए, उसमें चार पाँच पत्तियाँ अजवाइन की डालिए, उसको गर्म कीजिए और गर्म करने के बाद फिर उसको पी जाइए। ऐसा करने से दर्द में आराम मिलेगा। यदि किसी व्यक्ति को अर्थराइटिस की समस्या है तो उसे क्या करना है, इसी पत्तियों का जूस, जैसे मैंने पहले बताया कि एक कटोरे पानी में चार पांच पत्तियां डालनी है आपको, थोड़ा सा बॉयल करना है। जब उसका अर्क जो है पानी में उतर जाए तो उसको पीना है। ऐसा करने से जो आपके तंत्रिका तंत्र में थकान होती है वो जल्दी ख़त्म हो जाती है और शरीर कमज़ोर महसूस नहीं करता। इसके अलावा दोस्तों, यह हड्डियों में होने वाले सूजन को भी कम करता है। दोस्तों, यदि आपको बार बार सर्दी, खांसी या जुकाम की समस्या रहती है तो इसके पत्तों को पानी में उबाल लें। खांसी और गले की खराश को जल्दी से ये उतार सकता है। स्वाद फीका लगे तो इसमें आप शहद की मात्रा मिला सकते हैं। पेट साफ करने के साथ ही यह फेफड़ों के सेहत का भी ख्याल रखता है। यदि आपको फेफड़ों में तकलीफ या किसी तरह का इन्फेक्शन है तो आप इसकी पत्तियों को काढ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप इसकी कच्ची पत्तियों को चबा चबा कर खा सकते हैं, ये भी आपके लिए हेल्दी होगा। किसी व्यक्ति के पेशाब में जलन, बार बार इन्फेक्शन होने की परेशानी है तो वो अजवाइन के पत्तियों का सेवन कर सकता है। इसमें मौजूद सोडियम, कैल्शियम, आयरन जो मूत्र संबंधित सभी परेशानियों को ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, यह पाचन नली और मस्तिष्क में होने वाले इन्फेक्शन और सूजन इत्यादि को भी रोकता है। इसमें एंटी एजिंग का गुण पाया जाता है जो आपकी त्वचा को खास ख्याल रखता है। बढ़ते कोलेस्ट्रॉल की समस्या को कम करने के लिए अजवाइन का प्रयोग किया जा सकता है। दरअसल अजवाइन के बीज में एंटी हाइपरलिपिडिक एसिड पाया जाता है जो शरीर के कोलेस्ट्रॉल, डीएलए और कोलेस्ट्रॉल टिंगिस को कम करता है। इसके अलावा दोस्तों, आप भुनी हुई अजवाइन को खाने से शरीर का वजन कम कर सकते हैं। एक शोध में यह पाया गया है कि अगर आप भुनी हुई अजवाइन खाते हैं तो कुछ ही दिनों में आपका वजन काफ़ी कम हो सकता है।
अजवाइन को खाने से किडनी स्टोन में राहत मिलती है। इससे किडनी के स्टोन के निर्माण को रोका जा सकता है। फिलहाल इस संबंध में और भी शोध की ज़रूरत है। इसके अलावा दोस्तों, बालों का पर्याप्त पोषण न मिलने पर बालों की समस्या उत्पन्न हो जाती है। ऐसे में बालों को पर्याप्त पोषण देने के लिए आप अजवाइन से बने तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, गैस और कब्ज की समस्या किसी को भी हो सकती है। ऐसे में अजवाइन इस समस्या के लिए काफ़ी असरदार साबित होता है। दोस्तों, इसमें एक थाइमोल नामक कंपाउंड पाया जाता है जो गैस में किसी भी तरह की समस्या से निजात दिला सकता है। अस्थमा जैसी श्वसन तंत्र की समस्या के लिए आप इसका उपयोग कर सकते हैं। चूँकि अजवाइन में एंटी अस्थमा गुण पाया जाता है, जिसका सकारात्मक प्रभाव श्वसन प्रणाली पर भी पड़ता है, इससे अस्थमा की समस्या से कुछ राहत मिल सकती है। फिलहाल इस पर और शोध की ज़रूरत है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी नई जानकारी दी है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें। साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि हम लोग आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.